स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Genomic Library के बारे में। अगर हम बात करें Genomic Library की कि Genomic Library क्या है, तो Genomic Library में कलेक्शन होती है किसी भी एक organism के अंदर जो उसका टोटल जीनोमिक डीएनए है उसकी। अब अगर हम बात करें डीएनए क्या है, तो जितने भी लिविंग organism हैं हमें पता है कि वो सेल से मिलकर बने हुए हैं। और सेल के अंदर अगर हम बात करें तो सेल के अंदर जो है वो न्यूक्लियस मौजूद होता है और न्यूक्लियस में जो है अगर हम बात करें तो उसका हेरिडिटी मटीरियल मौजूद होता है, वरासती मादा मौजूद होता है जो कि है डीएनए। अब एक organism का जो सेल है उसके अंदर अगर हम बात करें तो उसके अंदर जो उसके पूरे सेल के अंदर जो उसका डीएनए है वो हम कहते हैं कि वो उसका टोटल जीनोमिक डीएनए है। और ये टोटल जीनोमिक डीएनए का जब हम कलेक्शन करते हैं तो हम उसकी लाइब्रेरी बना रहे होते हैं। जिस तरह से हम कोई अगर हम बात करें आम लाइब्रेरी की तो उसमें मुख्तलिफ बुक्स जो हैं वो हम इकट्ठी करके हमने रखी होती हैं। तो Genomic Library में भी हमने क्या किया होता है, जो पूरा डीएनए होता है वो हमने इकट्ठा करके रखा होता है। अब अगर हम बात करें कि किस तरह से जो है, अगर हम बात करें कि किस तरह से ये बनाई जाती है, कंस्ट्रक्ट किए जाती है, तो इसकी कंस्ट्रक्शन में, इसके बनाने में हमें बहुत सारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल्स चाहिए होते हैं। अब ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल्स की अगर हम बात करें कि किस तरह से बनते हैं, तो इनके बनने के लिए हमें मुख्तलिफ़ किस्म के एंजाइम्स चाहिए होते हैं। और एंजाइम्स की अगर हम बात करें कि क्या है, तो एंजाइम्स ऐसे सब्सटेंस हैं, ऐसे मॉलिक्यूल होते हैं जो कि किसी न किसी प्रोसेस को तेज़ करते हैं। अब यहाँ पे इस प्रोसेस में Genomic Library बनाने में जो एंजाइम इस्तेमाल होते हैं उन्हें कहा जाता है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो हैं ये क्या होते हैं, ये ऐसे एंजाइम होते हैं जो डीएनए को, जो किसी भी organism का जो डीएनए है उसे एक ख़ास जगह पे कट करते हैं, क्लीव करते हैं। यहाँ पे अगर हम अपने सामने इस डायग्राम में देखें तो ये ह्यूमन डीएनए नज़र आ रहा है, यानी कि किसी भी ह्यूमन का जो सेल है उससे उसका हमने डीएनए एक्सट्रैक्ट कर लिया है, निकाल लिया है। अब डीएनए निकालने के बाद यहाँ पे अगर हम इसे गौर से देखें तो कुछ जो है डीएनए में रीजन जो है वो हमने कलर्ड किए हुए हैं। अब कलर्ड वाले जो रीजन है अगर हम उन्हें सर्कल कर लें, ये येलो कलर का है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेड कलर का है, ये ब्लू कलर का है और ये ग्रीन कलर का है। अब ये जो है हम इसलिए हमने इनके कलर्ड किए हुए हैं ताकि हम पहचान कर सकें कि ये जो है ये अलग रीजन है, अलग हिस्सा है डीएनए का, यानी कि डीएनए ही है लेकिन ये डीएनए का एक सेगमेंट है जो कि हमने आइडेंटिफाई करने के लिए कि हम पहचान कर सकें, हमने उसका अलग कलर दे दिया है। अब ये जो डीएनए है इसे क्लीव कर दिया गया है किसकी मदद से, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की मदद से। और जब हमने इसको कट कर दिया है तो आप देख सकते हैं कि ये जो ह्यूमन डीएनए है ये छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स बन गए हैं इसके। अब ये जो इस पूरे इस डीएनए के फ्रेगमेंट्स बने हैं ये क्या है, ये जीनोमिक डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं। और जब ये जीनोमिक डीएनए फ्रेगमेंट्स जो है जब हम इनकी कॉपीज बनाते हैं तो हम कहते हैं कि हमारे पास जो है वो कलेक्शन आ गई है एक और किसी भी organism के पूरे Genomic DNA की। अब अगर हम बात करें कि इसके स्टेप्स क्या-क्या हैं, किन-किन स्टेप्स के ज़रिए ये Genomic Library बनती है, तो यहाँ पे हमने अपने सामने जो है ये डायग्राम रख ली है। अब सबसे पहले क्या होता है कि जिस भी organism की हमने Genomic Library बनानी है उसके हम सेल से क्या करते हैं, उसके हम सेल से डीएनए एक्सट्रैक्ट करते हैं, यानी कि निकालते हैं, और निकालने के बाद उसे प्योरीफाई करते हैं। यहाँ पे अगर आप अपने सामने देखें तो ये आपको सेल दिखाए गए हैं। ये क्या है, ये भी किसी भी लिविंग organism के सेल दिखाए गए हैं। अब ये सेल के अंदर इसका न्यूक्लियस है जो ब्लू कलर का नजर आ रहा है, और इस न्यूक्लियस के अंदर ये जो ब्लैक कलर का नजर आ रहा है ये क्या है, ये डीएनए है। अब ये जो डीएनए है इसको हमने क्या किया, डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर लिया सेल से, और सेल से हमने एक्सट्रैक्ट करने के बाद इसको क्या किया, इसको हमने डाइजेस्ट करवाया है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से। अब जब हमने इसे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेस्ट करवाया है तो फिर क्या हुआ है, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेशन कराने के बाद इसके फ्रेगमेंट्स बन गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसके फ्रेगमेंट्स बन गए हैं और हर एक का साइज जो है वो मुख्तलिफ है। अब जब अगर हम बात करें कि डीएनए के फ्रेगमेंट को क्या कहा जाता है तो उसे जीन कहा जाता है, fragment of DNA is gene. और अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं कि ये जो है, ये जो साइज स्मॉल फ्रेगमेंट्स मौजूद हैं इसमें मुख्तलिफ किस्म की जीन्स मौजूद हैं। अब ये जो डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम इंसर्ट कर देते हैं किसी वेक्टर के अंदर। अब अगर हम बात करें कि वेक्टर क्या है तो वेक्टर जो है ये ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जिनके अंदर जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है, यानी कि जो हमारा डीएनए फ्रेगमेंट है वो हम इसके अंदर डाल सकते हैं। अब यहाँ पे जो वेक्टर इस्तेमाल हुआ है ये प्लाज्मिड है। प्लाज्मिड जो है ये बैक्टीरिया के अंदर मौजूद होते हैं जो सर्कुलर और एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल पार्ट हैं। ये है पे ये आप देख सकते हैं कि ये प्लाज्मिड है, और प्लाज्मिड को क्या किया है, प्लाज्मिड अगर हम डायग्राम में ड्रॉ करें तो बैक्टीरिया के अंदर जब हम प्लाज्मिड निकालते हैं तो इस तरह से सर्कुलर पूरा होता है। अब हम क्या करते हैं, जब हमने इसके अंदर अपना सेगमेंट डालना होता है तो हम क्या करते हैं कि हम ये जो प्लाज्मिड होता है इसकी यहाँ से कटिंग कर देते हैं उस रीजन की, और इसकी कटिंग के लिए भी हम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि हम सेम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे इसके कट प्रोड्यूस करते हैं और कट प्रोड्यूस करने के बाद क्या हो जाता है, ये इस तरह से हो जाते हैं खाली, और फिर ये वाला जो हिस्सा होता है जहाँ इसमें हम क्या करते हैं, अपना जो हमारा डिजायर डीएनए फ्रेगमेंट है वो इसके अंदर डाल देते हैं, इंसर्ट कर देते हैं। अब जब हम इसके अंदर अपना डीएनए फ्रेगमेंट जो हमारा चाहिए होता है वो हम इसके अंदर इंसर्ट कर देते हैं तो फिर हम इसको डीएनए लाइगेज की मदद से सील कर देते हैं। डीएनए लाइगेज की अगर हम बात करें कि डीएनए लाइगेज क्या है तो डीएनए लाइगेज भी एक एंजाइम है और ये लाइगेशन का काम करता है, यानी कि जोड़ने का काम करता है। अब ये किसको जोड़ रहा है, ये वाला जो सेगमेंट था डीएनए का, सॉरी जो फ्रेगमेंट था, ये वाला फ्रेगमेंट और ये जो प्लाज्मिड है ये आपस में यहाँ पे इसको जोड़ रहा है। अब जब ये इसको जोड़ देता है तो ये क्या बन जाता है, ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड बन जाता है। और ये जो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड है हम इसे कहते हैं कि ये एक रिकॉम्बिनेंट मॉलिक्यूल है।
अब ये जो रिकॉम्बिनेंट मॉलिक्यूल है, ये एक रिकॉम्बिनेंट मॉलिक्यूल है जो कि हमने इसके एक सेगमेंट से बनाया है। अब इसी तरीके से जितने भी इसके सेगमेंट थे उनको हम प्लाज्मिड में डालते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर सर जो इसका सेगमेंट है, जिसका डीएनए का फ्रेगमेंट है, उसका जो कलर है वो मुख्तलिफ है, इसलिए हमने सब जो है वो बारी बारी सबको प्लाज्मिड में डाला है। और जब ये प्लाज्मिड के अंदर चले जाते हैं तो ये जो रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड होते हैं इन्हें हम क्या कहते हैं, इनको हम बैक्टीरिया के अंदर डाल देते हैं। अब ये जो बैक्टीरियम होते हैं जब हम इनको इनके अंदर डाल देते हैं तो हम कहते हैं कि ये बैक्टीरियम के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हो गई है, क्योंकि हमने इस बैक्टीरिया के अंदर डाल दिए हैं। अब जब ये बैक्टीरिया के अंदर डल जाते हैं तो जैसे जैसे बैक्टीरिया डिवाइड करता है, रिप्रोड्यूस करता है और हर ट्वेंटी मिनट बाद डिवाइड कर देगा, तो जो हमने इसके अंदर डीएनए फ्रेगमेंट डाला हुआ है उसकी भी कॉपीज बनने शुरू हो जाएंगी। और इसी तरीके से जब सारे रिकॉम्बिनेंट जो प्लाज्मिड है जब हम वो बैक्टीरिया के अंदर डाल रहे हैं तो इसका मतलब है जितने भी सारे डीएनए फ्रेगमेंट्स थे उनकी कॉपीज बन रही हैं। तो जब सब डीएनए फ्रेगमेंट की कॉपीज बन जाती हैं तो हम कहते हैं कि जो एक organism का पूरा जीनोमिक डीएनए था उसकी क्या है, उसकी हमारे पास कॉपीज आ गई हैं। और जब पूरे एक लिविंग organism के किसी भी जीनोमिक डीएनए की हमारे पास कलेक्शन आ जाती है कॉपीज की सूरत में, तो हम उसे कहते हैं कि ये Genomic Library है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने पढ़ा है Genomic Library के बारे में।